Hello everyone, welcome to my channel biochemistry for nursing students. आज के इस वीडियो में folic acid deficiency के बारे में डिस्कस करेंगे। Folic acid, इसको हम vitamin B9 भी बोलते हैं। सो, जब इसका डेफिशिएंसी होता है, megaloblastic anaemia, neural tube defects और हाइपर होमोसिस्टिनीमिया कंडीशंस होते हैं। Megaloblastic Anemia ये क्यों होता है? Folic acid और मेगालोब्लास्टिक Anemia के बीच में रिलेशन क्या होता है? Folic acid DNA synthesis के लिए चाहिए। सो, जब भी सेल डिवीजन होता है उस टाइम पे डीएनए का रिक्वायरमेंट होता है। जब folic acid deficiency होगा, सेल डिवीजन इफेक्ट होता है, सही से नहीं होगा। जब सेल डिवीजन सही से नहीं होता है तो उस पर्टिकुलर सेल इफेक्ट हो जाएगा। पर्टिकुलरली सेल्स जिसमें डिवीजन रैपिडली होता है, फॉर एग्जांपल आरबीसीज और इंटेस्टाइनल सेल्स, ये बहुत इफेक्ट होते हैं compare to normal cells. So हम बोल सकते हैं कि रैपिडली डिवाइडिंग सेल्स बहुत सेंसिटिव होते हैं folic acid deficiency को लेकर। सो जब folic acid deficiency होता है, डीएनए सिंथेसिस सही से नहीं होगा, बहुत स्लोली होता है। बट हीमोग्लोबिन सिंथेसिस तो कंटिन्यूअसली चलता है आरबीसी प्रिकर्सर्स में। सो इसमें क्या होगा, डीएनए स्लोली सिंथेसाइज होता है और हीमोग्लोबिन जो नॉर्मली होता है वो फास्ट में चलेगा। सो इसके वजह से जब हम इस आरबीसी प्रिकर्सर्स को देखते हैं, इसके अंदर साइटोप्लाज्म वेल डेवलप्ड होता है, मीन साइटोप्लाज्म नॉर्मली डेवलप हो जाएगा, बट न्यूक्लियस डेवलपमेंट नहीं होता है क्योंकि डीएनए सिंथेसिस यहाँ पे डिले हो रहा है, बहुत स्लोली चल रहा है। सो जिसके वजह से यहाँ पे जो आरबीसीज फॉर्म होते हैं बहुत लार्ज होते हैं, बड़े होते हैं और immature होते हैं। सो इसको हम बोलते हैं मैक्रोसाइट्स और मेगालोब्लास्ट। सो ये अबनॉर्मल मैक्रोसाइट्स और मेगालोब्लास्ट आरबीसी प्रिकर्सर जो होते हैं, इसको सर्कुलेशन से रैपिडली रिमूव करते हैं, इसका डिस्ट्रक्शन रैपिडली होता है स्प्लीन में। सो जब इस आरबीसी का डिस्ट्रक्शन रैपिडली चलता है, इसके वजह से एनीमिया डेवलप होगा, इसलिए हम इसको बोलते हैं megaloblastic anaemia. Symptoms of megaloblastic anaemia, Thakaan, kamzori, चक्कर आना और saans lene mein dikkat होती है। Folic acid और neural tube defects. Pregnancy के अर्ली वीक्स में अगर folic acid का डेफिशिएंसी होता है, मीन्स कंसेप्शन के बाद अगर folic acid का डेफिशिएंसी होता है, इसके वजह से neural tube defects होते हैं बेबीज में। Folic acid अर्ली pregnancy में न्यूरल ट्यूब के प्रॉपर डेवलपमेंट के लिए जरूरी होता है और इसकी कमी से सीरियस बर्थ डिफेक्ट हो सकता है। Folic acid deficiency hyper homocysteinemia relation क्या होता है? यहाँ पे एक रिएक्शन होता है जिसमें होमोसिस्टीन मिथियोनिन में कन्वर्शन होता है। अगर होमोसिस्टीन को मिथियोनिन में कन्वर्ट होना है तो यहाँ पे folic acid चाहिए। जब folic acid नहीं होता है, होमोसिस्टीन मिथियोनिन में कन्वर्ट नहीं होगा, तो होमोसिस्टीन का लेवल ब्लड में ज्यादा हो जाएगा। इसलिए जब folic acid deficiency होता है, होमोसिस्टीन लेवल ब्लड में ज्यादा होता है, उसको हम बोलते हैं हाइपर होमोसिस्टिनीमिया। इसका इंपॉर्टेंस क्या होता है? जब होमोसिस्टीन लेवल ज्यादा होता है, होमोसिस्टीन के वजह से यहाँ पे कार्डियोवैस्कुलर डिसीज का रिस्क बढ़ेगा।